जमात पंजुम की दरसी किताब माहौल का मुताला हिस्सा दुवम से तारीख़ का ज़माना ये सबक पढ़ रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने ये पढ़ा कि किस तरह से दरियाओं की वादियों की तहज़ीबें वजूद में आई और तमहीदी वीडियो भी आपने पसंद किया। आइए अब हम इस वीडियो में कदीम मुख्तलिफ़ तहज़ीबों जैसे मेसोपोटामिया, मिस्र, चीन, हड़प्पा तहज़ीबों के बारे में मालूमात हासिल कर रहे हैं। मेसोपोटामिया ये किसी मुल्क का नाम नहीं बल्कि एक ख़ित्ते और इलाके का नाम है। मेसोपोटामिया का मतलब होता है दो दरियाओं का दरमियानी इलाका यानी दो आबा। कदीम मेसोपोटामिया यानी दजला और फुरात दरियाओं के बीच का इलाका है। ये दोनों दरिया बिलखुसूस तुर्कस्तान, सीरिया और इराक़ ममालिक से बहते हैं। इसी तरह मिस्र की तहज़ीब बर आज़म अफ्रीका के शुमाल में सहारा रेगिस्तान के मशरिकी हिस्से में दरियाए नील बहता है। इस दरिया की वादी में दुनिया की एक तरक्की याफ्ता शहरी तहज़ीब परवान चढ़ी। वो तहज़ीब मिस्र की पुरानी तहज़ीब है। चीन की तहज़ीब, चीन के दरियाए हुआंगहो की वादी में चीन की तहज़ीब परवान चढ़ी। इसी तरह हड़प्पा तहज़ीब बर्रे सग़ीर भारत में सबसे कदीम तहज़ीब हड़प्पा तहज़ीब के नाम से जानी जाती है। ये तहज़ीब सिंधु दरिया की वादी में परवान चढ़ी। इस तहज़ीब के दो मकामात जो पहले रोशनी में आए वो पंजाब में हड़प्पा और सिंध में मोहनजोदाड़ो थे। अब वो मकामात पाकिस्तान में हैं। गुजरात में लोथल और धोलावीरा, राजस्थान में कालीबंगन इस तहज़ीब के कुछ मशहूर मकामात हैं जो भारत में हैं। प्यारे बच्चों, हड़प्पा की तहज़ीब में जो शहर खुदाई के दरमियान मिले उनकी तामीर बड़ी मनसूबाबंद थी। एक दूसरे से यकसा फासले पर ज़ाविया कायमा पर कता करने वाले रास्तों की वजह से तैयार होने वाली चौकन जगहों पर मकानात तामीर किए जाते थे। अनाज के बड़े बड़े गोदाम और वसी व आरीज़ मकानात इन शहरों की खसूसियात थी। गंदे पानी की नकासी के लिए ढकी हुई गडरें, घर घर में हमाम और बैतुल खला जैसे इंतज़ामात उनके घरों में मौजूद थे। एक बेहतरीन तहज़ीब शहर के दरमियान वसी व अरीज़ मकानात इस तहज़ीब की खसूसियात हैं।